Good evening friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही खूबसूरत पत्तियों वाले इंडोर प्लांट के बारे में केयर टिप शेयर करूँगी। और इंडोर भी रख सकते हैं उसको आप, ऐसा नहीं है कि इंडोर प्लांट ही है, और आउटडोर भी रख सकते हैं, टेरिस पर भी रख सकते हैं उस प्लांट को। और बहुत ही सुंदर प्लांट है और इस समय आप नर्सरी से इस प्लांट को ज़रूर ला सकते हैं। वो प्लांट कौन सा है ये आगे मैं बताऊंगी। उससे पहले मेरे कुछ इंडोर प्लांट दिखा देती हूँ आपको। सिंगोनियम देखिए। और हमारे यहाँ जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, तो मैं अपने टेरिस के प्लांट को भी और पोर्च के प्लांट में दोनों टाइम शावरिंग करती हूँ। तो हमारे जो पोर्च का गार्डन है फ्रेंड्स, वो तो हमेशा हरे भरे ही रहने चाहिए क्योंकि ये छाया में ही रहते हैं और इनकी ग्रोथ भी अच्छी होनी चाहिए, तो उसके लिए थोड़ी सी केयर भी ज़रूरी है। तो इस तरह से मेरा प्लांट है और इतनी गर्मियों में भी देखिए मेरे प्लांट कितने अच्छे हेल्दी और बिल्कुल ग्रीन हैं। तो आज जिस टॉपिक पर मैं बात करने जा रही हूँ वो प्लांट है Dracaena, जो बहुत ही खूबसूरत, इनकी ढेरों वैरायटी आपको नर्सरी में मिल जाएगी। बहुत ही सुंदर सुंदर वेरीगेटेड पत्तियों वाले भी Dracaena के प्लांट आते हैं, तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। तो देखिए मेरे पास कितने हैं, एक ये हो गया और एक ये देखिए ग्रीन कलर का है। तो ये दोनों में अंतर ये है कि एक का ब्लैक पत्ती है और एक का ग्रीन है, और ये तो क्रोटोन है। तो कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए। और एक Dracaena की वैरायटी ये है और एक ये है। देखिए कुल मिला के मेरे पास छः प्लांट हैं और सभी की पत्तियां बिल्कुल अलग-अलग है। मैंने ऐसे ही देखकर और सोचकर लिया है कि दोनों एक जैसे ना हो, दो प्लांट। और सबसे ज़्यादा खूबसूरत तो मुझे ये वाला लगता है क्योंकि इनकी पत्तियां बिल्कुल पर्पल कलर की, डार्क पर्पल कलर की आती हैं। और यदि आप इसे टेरिस में रखते हैं और बड़े-बड़े प्लांट के बीच में, तो इनकी जो कलर है, इनकी पत्तियों की कलर है, वो बहुत ही निखर कर आते हैं। इस तरह से बिल्कुल रहते हैं, देखिए जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी तरह से बिल्कुल अच्छे से आते हैं। तो Dracaena एक ऐसा प्लांट है जिसे आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। इनकी बहुत सारी ढेरों वैरायटियाँ आपके मनपसंद की नर्सरी में मिल जाएंगी। और हमारे यहाँ इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है, वह फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ के बीच में मिल जाते हैं, कोई भी नर्सरी में आप ले सकते हैं। तो देखिए इनकी पत्तियां बिल्कुल ब्लैक सी होती हैं और इसकी हाइट भी काफ़ी अच्छी हो गई है और कितनी खूबसूरत लग रही हैं देखिए इनकी पत्तियां। शुरू में तो इस तरह से थोड़ी ब्राउन सी रहती हैं, लेकिन बाद में बिल्कुल ब्लैक हो जाती हैं और काफ़ी अच्छा दिखता है। तो इस तरह के मेरे पास लगभग तीन प्लांट है। एक प्लांट तो ये है और इसकी पत्तियां ब्लैक होती है, और एक प्लांट और है जिनकी पत्तियां ग्रीन सी होती है, ग्रीन ही रहती हैं, डार्क ग्रीन, ब्लैक नहीं होती है। तो चलिए उसको भी मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह के प्लांट में पत्तियाँ आती है। तो ये है देखिए, इस पे इस तरह से ग्रीन कलर की पत्तियाँ आती है। इनकी पत्तियाँ ब्लैक दिख रही है कैमरे में, लेकिन ब्लैक नहीं है और बहुत ही सुंदर होती हैं। ये भी दोनों एक ही वैरायटी के हैं।
इस तरह से देखिए मेरा प्लांट इतना बड़ा बड़ा हो गया है। बहुत छोटा छोटा प्लांट मैं लेकर आई थी नर्सरी से और बहुत ही सुंदर। तो Dracaena की तो बात ही निराली है फ्रेंड्स, ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, आपके गार्डन में चार चाँद लगाते हैं और ज़्यादा केयर भी नहीं मांगते हैं। सबसे मेन बात तो ये है कि यदि अगर कोई गार्डनर्स बिगनर्स हैं, गार्डनिंग करना चाहते हैं तो इस प्लांट को ज़रूर लगाइए। रफ एंड टफ चलता है प्लांट और कोई ज़्यादा केयर नहीं माँगता है। और देखिए तीसरी वैरायटी ये है, इस तरह की पत्तियाँ आती है। तो इस तरह की मेरे पास तीन वैरायटी है, एक ही वैरायटी के तीन प्लांट हैं और बहुत ही खूबसूरत। और इनकी देखिए जो ब्रांच है कुछ इस तरह की होती हैं, बिल्कुल पास पास पत्तियाँ आती हैं और उतनी ठीक नहीं होती हैं इनकी जो ब्रांच है इस तरह से। और जो शुरू में मैंने दिखाया था देखिए बिल्कुल हार्ड होती हैं इनकी ब्रांच, इस तरह से पत्तियाँ टूटते जाती हैं और इस तरह से इनके ब्रांच दिखने लगते हैं, काफ़ी हार्डी होते हैं। तो इस तरह से मेरे पास ये प्लांट है। तो मैं इसकी केयर किस तरह से करती हूँ आज यही बताऊंगी। तो फ्रेंड्स मैंने जब इसकी मिट्टी तैयार की थी तो एक भाग मिट्टी लिया था, एक भाग कंपोस्ट, एक भाग वर्मी कंपोस्ट लिया था और आप चाहें तो गोबर की खाद ले सकते हैं और एक भाग सेंड। तो सेंड में थोड़ी सी मोटी वाली सेंड लीजिए और एक मुट्ठी नीम खली, एक चम्मच फंगीसाइड पाउडर। इस तरह से मैंने इसकी मिट्टी तैयार की थी। तो जिस तरह से आमतौर पर मैं अपने गार्डन की मिट्टी तैयार करती हूँ, मैंने बिल्कुल सेम उसी तरह से लिया है, बस रेत को थोड़ी मोटी वाली रेत यूज़ कर लिया है। आप चाहें तो कोकोपीट भी यूज़ कर सकते हैं, राइस हस्क भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने अभी तक अपने इंडोर प्लांट में बहुत सारे ऐसे गार्डनर्स हैं जो फर्टिलाइज़र अभी समर सीजन में दे रहे हैं, लेकिन मैंने इनको कोई सा भी फर्टिलाइज़र नहीं दिया है और अभी तक मैं दूंगी भी नहीं। रेनी सीजन आते तक मैं इनको कोई फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी। तो पानी का विशेष ध्यान दीजिए, अभी समर सीजन है और इस तरह जो पत्तियां खराब हो जाती हैं उनको आप निकाल दीजिए। फर्टिलाइज़र की इनको कोई ज़रूरत नहीं होती है। अभी इस समय गर्मी सीजन में आप फर्टिलाइज़र देने से बचिए, नहीं तो प्लांट ख़राब होने के चांसेस भी रहते हैं। और ये वाले जो हैं इनके ब्रांच काफ़ी नरम से होते हैं, नाजुक होते हैं। और जो पहले मैंने तीन प्लांट दिखाए हैं उनके ब्रांच काफ़ी ठीक होते हैं। देखिए ये वाला प्लांट ये भी उसी वैरायटी का है, बस पत्तियों के कलर अलग अलग हैं। और ये वाला जो है ये भी उसी वैरायटी का है। तो तीन प्लांट मेरे पास एक वैरायटी के हैं और चार प्लांट एक। देखिए इनकी जो ब्रांच है बिल्कुल ठीक है। और इस तरह से आप, मैं कंटिन्यू वाटरिंग कर रही हूँ, उसके बाद भी इनकी पत्तियाँ नीचे से थोड़ी बर्न हो जा रही हैं क्योंकि गर्मी भी काफ़ी पड़ रही हैं, इस वजह से ऐसी पत्तियाँ बर्न हो जाती हैं। तो Dracaena में तो मैं आपको यही कहूँगी कि अभी इस समय नर्सरी से आप ज़रूर लाइए और इस प्लांट को अपने गार्डन में ऐड कीजिए। और मिट्टी उसी तरह से तैयार कीजिए जिस तरह से मैं अपने गार्डन में मिट्टी तैयार करती हूँ सारे प्लांट के लिए। अलग अलग प्लांट के लिए अलग अलग मिट्टी तैयार करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है।
और सावरिंग अच्छे से कीजिए, दोनों टाइम सावरिंग कीजिए, उसके बाद देखिएगा आपका प्लांट कैसे चलता है। तो आज का मेरा यही टॉपिक था कि कौन कौन से Dracaena के प्लांट मैंने अपने गार्डन में ऐड किए हैं। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बताइएगा ज़रूर मेरे प्लांट आप लोग को कैसे लगे, और ख़ासकर Dracaena की वैरायटी जो मैंने सात प्लांट अपने गार्डन में ऐड किए हैं उनकी ग्रोथ और वो प्लांट आपको कैसे लगे। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.